करन जोहर और राम गोपाल वर्मा सोशल मेडिया में अक्सर एक दूसरे की टांक हिचाई करते हैं मगर एदिल है मुश्किल का टीजर देखने के बाद रामू भी करन जोहर के फैन बन गए है एदिल है मुश्किल का टीजर रिलीज होते ही करन जोहर को सोशल मीडिया में जम कर तारीफे मिल रही है आमिर खान से लेकर वरुन धवन और रनबीर सिंग ने टीजर और म्यूजिक की दिल खोल कर तारीफ की है मगर इन सभी में सबसे स्पेशल है राम गोपाल वर्मा के वो शब जो उन्होंने एदिल है मुश्किल के लिए कहे हैं अपने ट्वीट में रामू ने लिखा रनबीर के क्लोजब को देर तक रखने का तरीका अच्छा लगा इससे पता चलता है कि आपने कितने पैशन के साथ ये फिल्म बनाई है रामू से मिली इस तारीफ ने करन को भी हैरान और खुश कर दिया जिसका अंदाजा करन के जवाब से हो जाता है करन ने लिखा रामू मुझे लगता है कि तुमने मेरा दिन बना दिया इस मिठास भरी बातचीत से वाकई ये लगता है कि दोनों फिल्म मेकर्स के बीच सीज़ फायर हो चुका है कुछ वक्त पहले राम गोपाल वर्मा और करन जोहर के बीच पिटर पर जंग छड़ गई थी जिसमें दोनों ने एक दूसरे की फिल्मों को लेकर ताने मारे थे पच्चास सालों से हमने कोशिश की हमारी गलती थी लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि हमने कोशिश की जब हमें जबरदस्ती इस मुल्क का हिसा बनाया गया और इस मुल्क में धखेला गया कि इसमें खोशश करें कि रहें और बिराबरी की बन्याद पर रहें लेकिन हर बार हमें ताकत के जरीए, फौजकशी के जरीए, कतल उगारत के जरीए जवाब दिया गया कि आपको बिराबरी की हैसियत हमकतन नहीं देंगे यह मुलक पंजाब का है और आप इस आपको इस मुलक में जबरदस्ती वोलाम की तरह हम रखेंगे आउर हम सर्फ बलूच लकौम नहीं चाहिए हमें, हमें सर्फ बलूच वसाइल चाहिए हमने तो ये कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान के साथ जबरदस्ती नहीं रह सकते ये हमने फैसला कर लिया है कि हम पाकिस्तान के साथ रहना नहीं चाहते आप कहते हैं कि हमने इस मुलक को तोड़ने की बात की है कि इस मुलक को तोड़ने की बात कर रहे हैं इसलिए आप पर आस्मान टूट आया कि पाकिस्तानी मीडिया जब हमने ये बात नरेंदर मोदी साहिब के स्टेटमेंट को खुशामदीद कहा तो इस पर आपने ये फर्ज समझा कि अभी शायद हमने वो तमाम हदें तोड़ दी तो अभी बात कर देनी चाहिए तो आपने सब ने मिलकर एक सोचे समझे मनसूबे के तहट जो एक तीन चार दिन का आपने एक मोहिम चलाया हमने तो सिर्फ बात की जो इस मुल्क को तोड रहे हैं जो आपके मुल्क को तोड रहे हैं जिन्होंने माजी में तोड़ा आप उनके किलाफ क्यों नहीं बात करते मेरे भाई यहाँ पर बलोचिस्तान में लोगों का खून बह रहा है पांच अपरेशने हुई दस सालों से माएं बहने अपने प्यारों को तरस रहे हैं वह गाएब है तश्कारइम try कोई दे दर्ना नजर में नहीं आया हमें कोई इने पाकिस्तान के किशी कोने में इन पर आवाज उठाई और धर्ना देकर रोडों पर निकल आय क्यूंके आपको दिल्चश्टपी नहीं है अगर आपको दिल्चस्पी नहीं है तो आप हम से क्या उमीद रखते हैं कि हम इतने पागल हैं या बेवकूफ हैं कि हम बैठके सोचेंगे कि नहीं नहीं पाकिस्तान के खिलाफ तो भाई बात नहीं करनी चाहिए क्योंकि पाकिस्तान हमारा मुल्क है हमारा मुल्क ना पाकिस्तान कभी था ना है हमें जबरदस्ती इसके साथ मिलाया गया और जबरदस्ती ये हमारी गलती थी हमें गलती तसलीम करते हैं हमारी गलती थी कि हमने अपना वक्त जाया किया इस मुल्क में रहने की कोशिश की लेकिन अब हम इस मुल्क में कतन नहीं रह सकते जब कोई आपका हिसाई नहीं है हम पाकिस्तानी ही नहीं है तो किसके गदर है हमारा मुल्क है बलोचिस्तान और हम इंशाला वफादार थे, वफादार हैं और वफादार रहेंगे बलोचिस्तान के पाकिस्तान से हमारा कोई तालोक नहीं है वो आप पंजाब जानो आपका मुल्क जाने और आपकी nooitार जाने ये तो मैं समजना हूँ एक बेबकूफी की बात है कि आप किसी और को कहेँ कि मुह हमसे वफादारी करो खासकर नरेंदर मोदी साहिब के जो बियान आया बलोचिस्तान के बारे में और बलोचिस्तान पर होने वाले जल्म के बारे में जो के पिछले दस सालों से पाकिस्तानी पौज और पाकिस्तानी हकूमत कर रही है उसके बाद जो पाकिस्तानी हकूमत और पाकिस्तानी मीडिया का जो रदे अमल सामने आया मैं समझता हूँ वो बिल्कुल हैरंकुन नहीं है क्योंकि हम तो शुरू दिन से ही यही कह रहे थे कि पाकिस्तान के तमाम अधारे पाकिस्तान का मीडिया पाकिस्तान की फाउज और पाकिस्तान की हकूमतें नुमाइंदा या कटकुतली जो भी कहा जाए सब मिलकर और एक सोचे समझे मनसूबे के तहट बलोच कौम की नसल कुशी कर रहे हैं बलोचिस्तान में होने वाले ऑपरेशन और जल्म का जो अगर जिकर किया जाए तो आपको छे महीने में या एक साल में कोई एक दो इस तरह के बहस मुभाएसे या टीवी शोज नजर में आएंगे जिनके बारे में भी एक तरीके से और सेंसर करके जिकर किया जाता है लेकिन उसके बाद कभी भी बलोचिस्तान के बारे में किसी मीडिया एंकर ने बात नहीं की वहां पर जो जो जल्म हुआ या हो रहा है अब भी लोगों को हमारे भाईयों को हमारे बहनों को हर दिन कतल किया जाता है गरों से गसीट के निकाला जाता है मिसिंग होते हैं उनक कुछ हमारे लोगों को about इजत्माई कबरों में डाला जाता है है कभी इस पर किसी मीडिया ने तवज्ज़ों दी कभी इस पर कोई बात की गई यही पाकस्तानी मेडियों हर वक्त हमारे बियानात को त्रोड मरोड कर बियान करती है सिर्फ confusion ठैलाने के लिए अपने लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए और बैनोल अकुमामी सता पर confusion create करने के लिए अभी भी recently हमने देखा कि हमने जो कुछ interview दिये personally मैंने तो फिर ये कहा गया कि ये बात करने के लिए त्यार है हमने कभी भी बात करने से इंकार नहीं किया हम शुरू दिन से यही कह रहे हैं ये आपका फौज है पाकिस्तानी फौज है देशतगर्द फौज है जो हर वक्त by force कोशिश करती है कि मसाइल को हल किया जाए by force by army operation by killing लोगों को वुलाम रखा जाए लोगों का वसाइल लूटा जाए अगर पाकिस्तानी फौज अपनी तस्लीम का अपनी शिकस्त को तस्लीम करे और उसी तरह निकल जाए जैसे बंगला देश से 1970 में निकला था तो मैं समझता हूँ अब भी ये वक्त है आपके पाकिस्तानी फौज के पास कि वो थोड़ा बहुत जो है अपना भरम वो रखे और खामोशी से निकल जाए वरना बंगला देश से भी बुरा हाल होगा पाकिस्तानी फौज का बलोचस्तान में मोबाइल बनाने वाली दिगज कमपनी एपल टेक्स चोरी के विवाद में फस गई है यूरोपियन यूनिन ने अमेरिकी कमपनी एपल को आरलेंड में 13 अरब यूरो यानि 14.5 मिलियन डोलर टेक्स चुकाने को कहा है जो करीब 1450 करोड भारते रुपए होते हैं इस दिगज कमपनी पर आरोफ है कि इसने आरलेंड सरकार से स्वीट हार्ट डील की और मामूली टेक्स चुका कर यूरोप के बाकी देशों को अंगुठा दिखा दिया आपको बता दें कि ये पहला मौका है जब यूरोपियन यूनियन ने इतनी बड़ी रकम की टेक्स के रूप में डिमांड की है फोब्स की 2015 के लिष्ट के मताबिक HCL के मालिक शिव नादर हिंदुजा ब्रदर्स और स्टील किंग लक्षमी कांत मित्तल की जितनी कमाई है उतनी की एपल पर टेक्स उधारी है एपल ने फोन, टैब, लैप्टोप बेचकर मुनाफे की मोटी मलाई उड़ाई लेकिन टेक्स नहीं चुकाया एपल और आरलेंड के बीच ऐसी सेटिंग हुई कि एपल को बाकी कमपनियों के मुकाबले नाम मातर का टेक्स चुकाना पड़ा दरसल आरलेंड सरकार ने ये स्वीठार डिल अमेरिका की बड़ी कमपनियों को अपने देश में निवेश के लिए रिजाने के लिए की थी लेकिन स्वीठार डिल अब एपल और आरलेंड के लिए गले की फांस बन गई है एपल टेक्स उधरी चुकाने को तयार नहीं है आरलेंड एपल से टेक्स मांगने को तयार नहीं है लेकिन यूरोपियन यूनियन ने तीन साल की जाच के बाद एपल को दोशी ठहरा दिया और भारी जुर्माना भी ठोक दिया यह मामला सिर्फ एपल की टेक्स उधरी वसूलने तक सीमित नहीं रह गया है बल्कि अमेरिका बनाम यूरोपियन यूनियन बन गया है अमेरिका ने चेताओं ने दी है कि अमेरिकी कमपनियों को निशाना ना बनाय जाए ऐसा माना जा रहा है कि अपल के बाद यू की लिष्ट में अगला नंबर गूगल, अमाजोन और मैकड़नाल्ड का हो सकता है पैसे चुकाने के लिए अपल ना सिर्फ पैसा चुकाने के लिए तयार है बलकि उसने यूरोपेन यूनियन के देशों में नोकरिया घटाने की चेतावनी दे दी है गौर तलब है कि 7 दिसंबर को आईफोन सिरीज का नया फोन आईफोन सेवन रिलीज होना है उससे पहले रंग में भंग पड़ गया है क्रिकेटर यूवराज सिंग की मंगेतर हेजल कीच ने अपने साथ नसल भेदी बरताओ का आरोप लगाया है हेजल का आरोप है कि मनी ट्रांसफर सेवा देने वाली कमपनी वेस्टन यूनियन के करमचारी ने उन्हें ये कहकर पैसे देने से मना कर दिया कि उनका नाम हिंदू जैसा नहीं लगता है हेजल ने अपने साथ हुए दुर्वेभार की पूरी जानकारी ट्विटर के जरीय साजा की हेजल के साथ हुए इस तरह के नसल भेदी बरताओ से यूवराज भी खासे नाराज देखे और आरोपी के खिलाफ कारवाई की मांग करने लगे हेजल के साथ हुए इस नसल भेदी बरताओ से नाराज यूवराज ने एक के बाद एक कई ट्विट किये हैं हेजल ने ट्विट किया है कि अब तक मैं जितने भी लोगों से मिली हूँ उनमें से जैपुर में वेस्टन यूनियन के कर्मचारी सबसे जादा नसल भेदी इनसान है उन्होंने ये कहते हुए मुझे पैसे देने से इंकार कर दिया कि मेरा नाम हिंदू नहीं है ये घटना मेरी हिंदू मा और मुसल्मान दोस्त के सामने हुई इसके अलावा हेजल ने ट्वीट करके कहा है मेरा नाम हेजल कीच है और मैं जन्म से हिंदू हूँ लेकिन वेस्टन यूनियन को मुझे पैसे देने में इससे क्या फर्क पड़ता है हेजल के ट्वीट के बाद यूराज भी इस ट्वीटर वार में कूद पड़े है और यूराज ने आरोपियों के खिलाफ कारवाई की मांग की है यूराज ने ट्वीट कर कहा कि इस तरह का व्यवार बरदास्त के काबिल नहीं हम चाहते हैं कि इसके खिलाफ सीरियस एक्शन लिया जाए गौर तलब है कि पिछले साल नवंबर में यूबराज ने ट्विटर पर ही हेजल कीज से सगाई का एलान किया था दिशा पटनी के साथ अपनी रिलेशन्शिप को लेकर टाइगर श्रॉफ चाहे जितना भी इंकार करते रहें मगर सच्चाई सामने आ ही जाती है हाल ही में एक सीक्रेट वेकेशन पर गए टाइगर और दिशा की इन तस्वीरों ने इस खबर पर मोहर लगा दी है कि दोनों के बीच सिर्फ दोस्ते का रिष्टा नहीं है दिशा के साथ टाइगर कई दफा देखे जा चुके हैं कभी दिशा के घर के बाहर तो कभी किसी रेस्टोरेंट में चिलाउट करते हुए लेकिन दोनों ने कभी खुल कर अपनी रिलेशनसिप को अकसेप्ट नहीं किया है टाइगर से पूछे जाने पर वो दिशा को अपना अच्छा दोस्त ही बताते हैं मगर इन दोनों की वेकेशन पिक्चर्स ने इनके बीच रिलेशनसिप की सच्चाई उजागर कर दी है दरसल दिशा ने इंस्टाग्राम पर एक फोटो शेर की है जिसमें वो बिकनी पहने हुए किसी रिजोर्ट जैसी जगा पर दिख रही है दिशा की बैक ही दिख रही है जाहिर है ये फोटो किसी और ने लिया है वहीं टाइगर श्रोफ ने भी एक इन्स्टाग्राम अकाउंट पर एक फोटो शेर की है जिसमें वो वैसे ही लोकेशन पर टोपलेस दिखाई दे रहे है टाइगर की ये टस्वीर भी किसी और ने खिजी है अब इन दोनों तस्वीरों से ये तो साफ हो गया है कि टाइगर और दिशा एक ही जगा पर है लेकिन फोटो साथ में क्यों नहीं खिजी ये ज़रूर सोचने वाली बात है वैसे टाइगर की इन तस्वीरों ने रनबीर और कट्रिना कैफ की स्पेन वाली छुट्टियों की याद दिला दी है जिन तस्वीरों ने काफी हंगामा मचाय था पर टाइगर दिशा जैसी स्मार्टनेस रनबीर कट्रिना नहीं दिखा सके थे और छुट्ट्या मनाते हुए रंगे हाथों पकड़े गए थे मशूर बिर्टिश जनरलिस्ट पियर्स मौर्गन ने एक बार फिर से ट्विटर पर टीम इंडिया के पूरु सलामी बल्ले बाज विरेंदर सहवाग से पंगा लिया है पाकिस्तान के खिलाफ इंग्लेंड की थांसू जीत के बाद पियर्स मौर्गन ने सहवाग को चैलेंज दे डाला मौर्गन ने ट्विट किया हाई विरिंदर सहवाग मैं एक मिलियन दान करने की शर्त लगाता हूँ कि इंग्लेंड वन डे वर्लकप जीत जाएगा इससे पहले कि भारत ओलंपिक में अगला गोल्ड मेडल जीते स्विकार है आपको